नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पर। और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं वृश्चिक राशि वालों को दिक्कतें क्यों आती हैं और अगर दिक्कतें हैं तो उनके समाधान भी हैं। तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा। और ये जो उपाय मैं आपको बताऊंगा ये सामान्य आधार पर होंगे। अगर आप कुंडली का विवेचन कराना चाहते हैं तो दिए हुए नंबर पर कुंडली का विवेचन करा सकते हैं। ध्यान रखिएगा, एनालिसिस पेड रहते हैं। और आप कौन सी राशि देखना चाहते हैं, किस तरीके का वीडियो बनवाना चाहते हैं, उसके लिए कमेंट करिएगा। आप 12 राशियों में से कोई सी भी एक राशि आ, की डिमांड आप कमेंट में कर सकते हैं। वृश्चिक राशि जिसका स्वामी ग्रह जो है वो मंगल है, स्थिर है और जल तत्व की राशि है और दिशा जो है वो उत्तर है और स्वरूप जो है वो बिच्छू है। यहाँ पर लग्न की बात भी हम करेंगे और यहाँ पर हम चंद्र राशि के बारे में भी बात करेंगे, यानी कि जिनका जन्म पत्रिका में चंद्रमा वृश्चिक राशि में स्थित है, वृश्चिक राशि है, और अगर आपका लगन भी वृश्चिक है तो भी ये बातें आपके ऊपर यहाँ पर लागू होती हैं। वृश्चिक राशि वाले बहुत बुद्धिमान होते हैं और इनकी इमेजिनेटिव जो पावर होती है वो बहुत ज़बरदस्त होती है। मैं कहूँगा कि फोर साइटेड ये लोग होते हैं। मंगल के प्रभाव के कारण इनका जो स्वभाव है वो कई बार उग्र देखा जाता है और काफ़ी चंचलता भी इनके मन में देखी जाती है। थोड़े से ही उसमें गुस्से में आ जाते हैं और प्रायः ऐसा देखा जाता है कि ये लोग किसी के नीचे काम करना उतना पसंद नहीं करते हैं। ये फ्रीडम पसंद होते हैं और अपने परिश्रम से जीवन में उन्नति और प्रगति को प्राप्त करते हैं। दाम्पत्य जीवन की अगर हम बात करें तो काफ़ी बढ़िया रहता है और अपने जो स्पॉस होती है या कहूँ जीवन साथी होती है उसके लिए काफ़ी हद तक ये लॉयल होते हैं। वृश्चिक राशि वाले बहुत अच्छे प्रशासनिक अधिकारी होते हैं और एक तरीके से कहूँ तो बहुत डिसिप्लिन में भी ये लोग वर्क करते हैं। समस्याएं कहाँ आती हैं, आइए समस्याओं के बारे में बात करते हैं। और अगर आपको ये समस्याएं आ रही हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि हाँ, जो आपने कहा यही हो रहा है हमारे साथ। जैसे मैंने कहा कि थोड़े से जल्दबाज किस्म के ये होते हैं, वैसे प्लानिंग से चलते हैं, लेकिन अगर प्लानिंग में बीच में कहीं कोई इधर उधर हो जाए तो ये थोड़ा सा मैं कहूँगा कि थोड़ा जल्दी गुस्से में आ जाते हैं। फ्रस्ट्रेशन, जो फ्रस्ट्रेशन जिसे हम कह सकते हैं ना कि थोड़ा सा गुस्सा आ जाना, फ्रस्ट्रेशन आ जाना, वो बात इनके साथ ज़रूर होती है। तो ये एक मैं कहूँगा अवगुण है, जिस वजह से क्या होता है कि जिस लक्ष्य की तरफ इन्हें जाना होता है उस लक्ष्य से ये भटक जाते हैं। क्षण भर के लिए भटकते हैं लेकिन लौट फिर के वहीं आ जाते हैं। या ये कह सकता हूँ कि ये बहुत जल्दी ट्रस्ट कर लेते हैं दूसरे के ऊपर। मतलब ये है कि अगर किसी ने इनको फ़ोन किया, मैसेज किया और उसको ज़रूरत है, तो ये अपना काम छोड़कर दूसरे के काम में लग जाते हैं, जिसकी वजह से इनको कठिनाई होती है। कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि ये लोग वृश्चिक राशि के विशेषकर लोग, इनके अंदर एक आदत देखी जाती है कि अपने काम को ताक पे रख के ये दूसरे के काम पे ज़्यादा तवज्जो देते हैं, जिस वजह से घर पे डांट भी खाते हैं। ऐसा नहीं है कि घर पे डांट नहीं पड़ती है, लेकिन आपकी जो परफॉर्मेंस है वो उस लेवल की नहीं हो पाती जिस लेवल की आप चाह रहे थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। दूसरी चीज़, लविंग नेचर होती है इनकी, हर व्यक्ति को साथ में जोड़कर रखने की आदत होती है इनकी। कोशिश यही करते हैं कि सब लोग मिलकर रहें, जुड़कर रहें। लेकिन हाँ, अगर आपने इनको नुकसान पहुंचाया तो ये उसका बदला, बदला शब्द मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, रिवेंज जिसे हम कह सकते हैं, वो लेने में ये माहिर होते हैं। हो सकता है कि अगर अभी आपने इनका कुछ बिगाड़ा है तो आपको ना कुछ कहें, कुछ अपनी स्थिति और अपने व्यक्तित्व के हिसाब से चलते हैं, अपने समय के हिसाब से चलते हैं। लेकिन ये बात मान के चलिएगा, क्योंकि बिच्छू राशि का चिन्ह है तो डंक ज़रूर मारेंगे, और तब मारेंगे आपको जब आपने सोची नहीं होगी। ध्यान रखिएगा इस चीज़ का, जो बात मैं आपसे कह रहा हूँ, क्योंकि इनके अंदर ये बात गुण पाया जाता है कि ये चीज़ों को नहीं भूलते हैं। इनको तारीखें तक याद होती हैं कि कौन से दिन था, क्या कपड़े पहन रखे थे, कहाँ बैठे थे और किस तरह से बातें कर रहे थे और कौन सी लोकेशन थी। बड़ी सही चीज़ इन्हें याद होती है। अलग तरीके की राशि है, नेक्स्ट लेवल की राशि है ये। तारीफ़ नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आपको मैं एक सच्चाई बता रहा हूँ। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके ऊपर ये बातें लागू हो रही हैं कि नहीं हो रही हैं। तो पहली बात ये आती है कि हो सकता है कि अगर आपने इनको अभी परेशान किया है तो आप तैयार रहिएगा, क्योंकि ये भूलते नहीं हैं। इनके साथ किसने क्या किया है, कब किया है, ये सब चीज़ें याद रखते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। जिस वजह से कई बार क्या होता है कि फोकस इनका होता है कि माता पिता के बहुत सगे होते हैं, माता पिता के लिए बहुत आदर सत्कार रहता है, तत्पर रहते हैं, इवन घर के जितने बुजुर्ग होते हैं उनके लिए बहुत रहता है। लेकिन भाई बहनों के साथ बड़ा देखा जाता है कई बार कि उतना प्यार नहीं मिलता। करने के बाद चाहे छोटे हैं बड़े हैं उससे मैटर नहीं करता, चाहे लड़का है लड़की है उससे भी मैटर नहीं करता। जब इनको दिक्कत होती है तो इनके पास कोई नहीं होता इनकी हेल्प करने के लिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि इन्होंने सारे सबको, जब इनको दिक्कत आती है तो सबके चेहरे इनके दिमाग में घूम जाते हैं कि अरे यार उसके पास क्या जाऊँ, उसके पास दिक्कत है, उसे दिक्कत ही। ये मतलब किसी से हेल्प लेते ही नहीं है, अपने काम में लगे रहेंगे, परिश्रम। और सबसे बड़ी बात ही इनके साथ ये है कि अपने परिश्रम से आगे बढ़ते हैं। साझेदारी में कुछ ज़्यादा चलते नहीं है। अगर इन जैसा ही व्यक्ति इन्हें मिल जाए, राशि मिल जाए या मित्र राशि में हो जाए या कुछ ऐसा हो कि जो जैसी इनका व्यक्तित्व है सामने वाले का भी वैसा ही है, तो कहानी हो जाती है। नहीं तो साझेदारियों में भी ये चलते नहीं है, क्योंकि ये फ्रीडम पसंद है। जैसे मैंने बोला कि किसी के अधीन काम करना पसंद नहीं है, तो ये परेशानियाँ आती हैं। पैसे के, के मामले में खर्चीले होते हैं। शुक्र की स्थिति काफ़ी अच्छी है अगर कुंडली में, तो लग्जरी लाइफ जीते हैं, लेकिन पैसा बहुत ज़्यादा खर्च करते हैं। बुध की स्थिति देखनी पड़ती है, बौद्धिक क्षमता बहुत अच्छी होती है इनके अंदर। और मंगल है तो उग्र स्वभाव तो रहेगा, गुस्सा तो आएगा, तुनक मिजाज होते हैं, जिसकी वजह से अपनी बनते हुए काम को बिगाड़ लेते हैं। और अगर कोई छेड़ दे तो फिर अगली पिछली सारी बातें निकाल देते हैं ये। तो ये सारी चीज़ें इनके ऊपर जो है देखने को इनको मिलती हैं। आप सोच रहे होंगे कि आज मैंने आपकी सारी बातें मैंने बता दी है, तो भैया ज़रूर बताना कमेंट करके। अब उपाय क्या कर सकते हैं, सबसे बड़ी बात तो ये आती है। देखिए, भाग्योदय करने के लिए चांदी के ग्लास में आप जल पिए तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और सबसे बड़ी चीज़ रहती है कि अगर आपको बहुत ज़्यादा समस्याएं आ रही हैं, आपके काम बड़े रुक रहे हैं और कुछ नहीं हो रहा, और शनि की साढ़े सात या ढैया का प्रकोप भी आपको चल रहा है, शनि की महादशा भी आपके ऊपर चल रही है, तो आपको ध्यान रखना चाहिए कि आपको शिव चालीसा का पाठ करना चाहिए, शिव मंत्रों का जाप आपको करना चाहिए। बहुत सही रहता है ये, बहुत अच्छी आपके लिए चीज़ रहती है। और आपको चाहिए कि पीपल के वृक्ष की आप परिक्रमा करें और सफ़ेद फूल अगर आप अर्पण कर पाएँ प्रति सोमवार, ये करेंगे तो बेहतर रहेगा। और इसके लिए थोड़ा सा आप कुंडली का विवेचन भी करा लें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा और अच्छी तरह से जानने के लिए। पीपल के वृक्ष आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप चाहें तो हर सोमवार वाले दिन उसमें कपूर में घी मिलाकर दीपक भी आप लगा सकते हैं। सोमवार का व्रत आपको अच्छा रहता है आपके लिए, सोमवार का व्रत आप करें तो बेहतर रहेगा। और अपनी माता के साथ बहुत ज़्यादा अटैचमेंट रखें, और रहता भी है वृश्चिक राशि वालों के साथ। आप प्रैक्टिकल किस्म के व्यक्ति हैं और बहुत प्रोफेशनल किस्म के व्यक्ति होते हैं या महिला होती हैं, तो आप अपने इमोशंस को दिखाते नहीं हैं, ये बात होती है, लेकिन आप अंदर से बहुत टूटे हुए होते हैं, लेकिन चेहरा बड़ा ऐसा रहेगा कि कुछ हुआ ही नहीं है। तो यह माता के साथ आपके रिलेशन अच्छे होने चाहिए और उनकी देखभाल आप करें। आपकी भाग्य वृद्धि में ये बहुत इंपॉर्टेंट एक चैप्टर होता है। तो ये चीज़ें अगर आप करते हैं तो बहुत बढ़िया आपके लिए रहता है। और आप मोती भी पहन सकते हैं, हालांकि इसके लिए एनालिसिस करना पड़ेगा। और अगर आप चाहें तो ओम सोम सोमाय नमः का जाप भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। आपके लिए सोलह वर्ष, बाईस वर्ष और बत्तीसवां जो वर्ष होता है वो आपके लिए इम्पोर्टेंट होता है। तो अगर आपके ये वर्ष आने वाले हैं तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप थोड़ा सा अपना विशेष करें और अपने आप को आगे बढ़ाएं। प्रशासनिक अधिकारी बनने के योग आपकी कुंडली में या आपके हाव भाव में बहुत अच्छे होते हैं। तो आप सिविल सर्विस की तैयारी करें, बैंक की तैयारी करें, आप ऐसी तैयारी करें जहां आप बॉस बन पाएँ, क्योंकि आपके अंदर एक बॉस बनने की प्रवृत्ति होती है, लीडरशिप की क्वालिटी अच्छी होती है, आपके जो थॉट्स होते हैं बहुत क्लियर होते हैं, उसमें कोई ज़्यादा इधर उधर देखने को नहीं मिलती। तो ये हैं छोटे छोटे उपाय, आपको समस्याओं से दूर रखेंगे, आपको एक दिशा में लेके जाएंगे। और अपनी दोस्ती को कंट्रोल करिए, क्योंकि आपके दोस्त आपसे मज़े ले रहे हैं, आपकी हेल्प यहाँ पर नहीं कर रहे हैं। बातें लागू हुई हों तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।